worldsuffernama से जुड़े अजीज़ दोस्तों, मेरा नाम है आमिर सोहेल और तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। misr देश की मम्मी के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा या उनसे जुड़ी कई फिल्में देखी होंगी। egypt के पिरामिडों में दफन ये मम्मी कई रहस्यों को अपने भीतर समेटे है। इसी वीडियो में आज हम जानेंगे इन रहस्यमय मम्मियों के बारे में, जिन्हें लेकर कई अजीबोगरीब दावे किए जाते हैं। misr के फराओ को कौन नहीं जानता। ये प्राचीन समय में अपने ज़िंदगी का ताल्लुक एक तितली के साथ जोड़कर करते थे। जिस तरह एक तितली जन्म के समय निद्रा के दौरान एक कोकून में रहती है, उसके बाद उठने पर वो तितली बनती है, ठीक उसी तरह से फराओ मरने के बाद एक चिपचिपा टाइप का लिक्विड लगाकर और कोकीन की तरह पट्टी बांधकर ताबूत में बंद हो जाते थे। उनका मानना था कि तितली की तरह ही उनकी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत होगी। आज egypt की मम्मी दुनिया भर में लोकप्रिय है। यह मम्मी उन्हीं फराओ की है। फराओ एक ओहदा होता है, डिग्री, जो कि धार्मिक और पॉलिटिशियन नेताओं को दी जाती है। इनकी लाश को ताबूत में बंद करके पिरामिड में दफनाया जाता है। इसी वजह से misr के कई महान राजाओं और गुरुओं को ममीफिकेशन करके रखा गया। misr के सभी मम्मियों को पिरामिड में रखा गया था। उस दौरान प्राचीन misr के लोगों का मानना था कि पिरामिड एक ऐसी जगह है जिसके सभी कोण एक बराबर होते हैं। इस कारण एक खास तरह की एनर्जी इस पिरामिड में आती है जो इन मम्मियों को सलामत रखती है। हालांकि जितना यकीन आर्कियोलॉजिस्ट को king tutankhamun की मम्मी को लेकर है, उतना शायद ही किसी और से होंगी। रिसर्च में इस बात का पता चला है कि king tutankhamun लगभग 9 वर्ष की उम्र में ही राजा बन गए थे और उनकी मौत 19 साल की उम्र में हुई। उनकी गिनती गिने चुने कुछ सम्राटों में की जाती है जिन्हें मिस्रवासी देवता मानते थे। tutenkhamun की मम्मी को साल उन्नीस सौ उनतीस में ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट हावर्ड कार्टर ने ढूंढा था। कहा तो ये भी जाता है कि जिस किसी ने भी इन मम्मियों को छेड़ने की कोशिश की, उनकी रहस्यमय ढंग से मौत हो गई। इसी वजह से tutenkhamen का जब मकबरा ढूंढा गया था, उस दौरान भी कई लोग डरे हुए थे। वहाँ के लोगों की माने तो misr के इन पिरामिडों के पास रात के समय कई मम्मियाँ घूमती है। यही नहीं, कई लोग तो इस बात का भी दावा करते हैं कि उन्हें रात के समय king tutankhamen की आत्मा को भटकते हुए देखा है। हालांकि उनकी इन बातों में कितनी सच्चाई है ये कोई नहीं जानता है। misr की मम्मी से जुड़े ऐसे कई रहस्य हैं जिन्हें अब तक सुलझाया नहीं जा सका है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करें, साथ ही सब्सक्राइब भी करें ताकि हमारे चैनल पे आने वाली वीडियो से आप महरूम न रहें। मिलते हैं एक और दिलचस्प टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।